Hello friends, welcome my YouTube channel. मैं संपत सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ प्रमुख भौतिक राशियाँ के मूल मात्रक, संपूरक मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। तो मात्रक है वो हर परीक्षा में एक आधा सवाल हर कोई एग्ज़ाम में मिल ही जाता है। तो आज हम प्रमुख जो मात्रक जो पूछे जाते हैं भौतिक राशियों के वो देखेंगे, और यहाँ जो हमने मात्रक लिए हैं वो एसआई मात्रक लिए हैं। तो देखते हैं कौन-कौन से हैं। तो पहले हम ले रहे हैं आपके जो मूल मात्रक है ना वो। तो पहले हम शुरुआत करेंगे मूल मात्रक से। तो मूल मात्रक में यहाँ हमने इधर नंबर वन यहाँ इधर लिखी है भौतिक राशियाँ और इधर इनका लिखा है एसआई मात्रक। तो चलो शुरू करते हैं। तो थोड़ा जूम कर लेते हैं। पहली हमारी जो भौतिक राशि है वो है लंबाई। तो यहाँ हम पहले मूल मात्रक की चर्चा कर रहे हैं, फंडामेंटल यूनिट्स की बात कर रहे हैं, और यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमने एसआई मात्रक लिए हैं। तो पहला है हमारा लंबाई यानी आपकी लेंथ, और लेंथ का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है मीटर, और इसको हम कैपिटल एम से दर्शाते हैं। नंबर टू हमारा आता है द्रव्यमान, यानी जिसको इंग्लिश में कहते हैं मास, और इसका एसआई जो मात्रक होता है वो होता है किलोग्राम, जिसको आप दर्शाते हो केजी से। नंबर तीन हमारा आता है वो आता है समय यानी टाइम, जिसका एसआई मात्रक होता है सेकंड, और जिसको स्मॉल एस द्वारा दर्शाया जाता है। नेक्स्ट हमारा जो आता है वो आता है विद्युत धारा, और विद्युत धारा का जो एसआई जो मात्रक होता है वो होता है एम्पियर, और इसका प्रतीक होता है कैपिटल ए। नेक्स्ट आता है हमारा ताप यानी टेम्परेचर, और टेम्परेचर का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है केल्विन, जिसको दिखाया जाता है कैपिटल के से। नेक्स्ट आता है हमारा ज्योति तीव्रता, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको कई बार पूछा जाता है, और इसका मात्रक होता है कैंडेला, जिसको दिखाया जाता है स्मॉल सी और स्मॉल ई डी से, यानी सी और डी से इसको डिनोट किया जाता है। और लास्ट हमारा जो मूल मात्रक में आता है वो आता है पदार्थ की मात्रा, जिसको मोल इसका मात्रक होता है, जिसको एम ओ एल के रूप में दर्शाया जाता है। तो, तो ये तो हो गए हमारे सात मूल मात्रक। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट संपूरक मात्रकों की, और संपूरक मात्रक में हम वही तरीका लाएंगे, इधर हमारी भौतिक राशि रहेगी, इधर हमारे रहेंगे एसआई मात्रक। यहाँ भी हमने आपके एसआई मात्रक ही लिए हैं, तो इसमें दो ही शामिल किए गए हैं। तो पहला तो हमारा होता है समतल कोण, जिसका एसआई मात्रक होता है आपका रेडियन, जिसको आर ए डी द्वारा दर्शाया जाता है। और दूसरा आता है ठोसीय कोण, और ठोसीय कोण को जो मात्रक होता है वो होता है स्टेरेडियन, जिसको दर्शाया जाता है एस और स्मॉल are से। इसमें दो ही शामिल है। अब है व्युत्पन्न मात्रक, और व्युत्पन्न मात्रक में कौन कौन है, तो वही हमारा चलेगा तरीका। इधर हमारी रहेगी भौतिक राशियाँ, इधर रहेंगे उसके एसआई मात्रक। तो नंबर वन आता है हमारा क्षेत्रफल यानी एरिया, और एरिया का जो एसआई मात्रक होता है होता है मीटर स्क्वायर, जिसको हम लिखते हैं मीटर स्क्वायर यानी एम स्क्वायर, ठीक है, मीटर स्क्वायर। नंबर टू आता है हमारा आयतन यानी वॉल्यूम, और इसका एसआई मात्रक होता है मीटर क्यूब यानी एम क्यूब, ऐसे इसे दर्शाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट हमारा आता है वो आता है घनत्व, नंबर तीन डेंसिटी। और डेंसिटी का जो एसआई जो मात्रक होता है वो होता है हमारा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, यानी इसको हम कैसे लिख सकते हैं, केजी किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, इस प्रकार इसको हम लिख देंगे तो ये हो जाएगा इसका मात्रक। नेक्स्ट नंबर चार आती है हमारी स्पीड यानी चाल, और चाल का ऐसा ही मात्रक होता है मीटर पर सेकंड या मीटर प्रति सेकंड, जिसको हम लिखते हैं मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट हमारा नंबर पाँच आता है और वो आता है हमारा वेग, वेलोसिटी। और वेग का जो ऐसा ही मात्रक होता है वही होता है जो चाल का होता है, यानी मीटर प्रति सेकंड। सेम ही मात्रक होते हैं वेग और चाल के। नंबर सिक्स आता है हमारा त्वरण यानी एसिलरेशन, और उसका ऐसा ही मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर यानी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। नेक्स्ट हम चलते हैं नंबर सेवन पे, और नंबर सेवन पर हमारा आता है बल यानी फोर्स, और फोर्स का ऐसा ही मात्रक होता है न्यूटन, जिसको हम कैपिटल एन से भी दर्शाते हैं। इसका एक और मात्रक होता है, वो भी आपको याद रखना है। तो बल का एक दूसरा मात्रक होता है वो होता है किलोग्राम केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इसी को ही न्यूटन के नाम से जाना जाता है, यानी केजी गुणा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को ही न्यूटन कहते हैं। तो इसको भी आप ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट आता है हमारा संवेग यानी आपका मोमेंटम, और इसका जो मात्रक होता है वो होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, यानी इसको हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। ये यहाँ गुणा में राशि किलोग्राम गुणा मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा मोमेंटम का मात्रक। नेक्स्ट होता है हमारा आवेग, और आवेग का मात्रक यानी इम्पल्स का मात्रक होता है न्यूटन सेकंड, न्यूटन सेकंड। और टेन पे आता है हमारा दाब, प्रेशर, और जिसका मात्रक होता है पास्कल। और पास्कल को हम किस रूप में लिख सकते हैं? पास्कल को हम लिख सकते हैं न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर को ही पास्कल कहा जाता है। जैसे अभी हमने देखा किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को न्यूटन कहा गया था, उसी प्रकार न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर को पास्कल कहा जाता है। नेक्स्ट आता है इलेवन नंबर पर कार्य और ऊर्जा। कार्य यानी वर्क और एनर्जी दोनों का एक ही मात्रक होता है और वो होता है जूल, और इसको भी हम न्यूटन प्रति मीटर, सॉरी न्यूटन गुणा मीटर यानी न्यूटन मीटर के रूप में भी इसको लिख सकते हैं। तो जूल को न्यूटन मीटर भी दर्शाया जाता है। और लास्ट हमारा जो व्युत्पन्न जो मात्रक है वो है हमारा शक्ति, और शक्ति का आपको पता ही है जो मात्रक होता है वो होता है वाट, या इसको आप लिख सकते हो जूल प्रति सेकंड। तो जूल प्रति सेकंड को भी क्या कहते हैं, वाट कहते हैं। तो इस प्रकार ये बारह आपके कौन से मात्रक हो गए, व्युत्पन्न मात्रक हो गए। इस प्रकार ये मूल मात्रक इतने ही होते हैं और इनसे ही मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन्हीं राशियों का हमको बार बार इस्तेमाल किया जाता है। धन्यवाद।